राधे राधे, जय Shri Krishna। Welcome back to my YouTube channel Preeti Maheshwari और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए जो है एक और खूबसूरत सा Dress का डिज़ाइन लेकर आई हूँ laddu gopal जी का। ये जो है 12 से 13 नंबर के laddu gopal की dress है। तो पूरा साइज जो है कैमरे में कैप्चर नहीं हो पा रहा है। ये देखिए, मैं आपको पूरा लुक इसका दिखाने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। बहुत ही खूबसूरत कलर है, कॉम्बिनेशन जो हमने लिया है बहुत प्यारा है। ऑफ वाइट और ब्लैक कॉम्बिनेशन लिया है, जिसके साथ हमने गोल्डन कलर का वर्क किया है इसके ऊपर, जो बाहर की हमने अटैचमेंट लगाई है और बाकी हमने जो है हाथ से ही ब्लैक कलर के फ्लावर बनाए हैं, जिसपे बहुत ही खूबसूरत आउटलाइन की है, जिसकी वजह से ये फ्लावर का लुक बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत निकल कर आया है। उम्मीद करती हूँ आपको laddu gopal की dress का ये डिज़ाइन भी पसंद आए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियोज़ और डिज़ाइन जो है कैसे लगते हैं। और इस Dress को जो है आप किसी भी साइज़ में बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं, 0 नंबर से लेके किसी भी साइज़ में, क्योंकि ये जो Dress का घेरा है वो मेन है कि हमें कैसे बनाना है। तो ये मैंने 0 से लेके 10 नंबर तक के laddu gopal के लिए कैसे बनाना है उसकी चैनल पर एक अलग से वीडियो अपलोड करी है, और एक बड़े kanha ji की, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है चोली हमें अलग से बनानी पड़ती है क्योंकि बड़ा साइज़ होता है। तो इसके लिए चोली कैसे बनानी है, घेरा कैसे बनाना है बड़े साइज़ में, इसकी मैंने 12 नंबर से लेके कोई भी साइज़ हो, 20 नंबर 21 नंबर, उसके लिए एक अलग वीडियो अपलोड करी है। तो दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहां से जाकर सबसे पहले आप अपने laddu gopal के साइज़ के अकॉर्डिंग जो है घेरे को और चोली को बनाकर कंप्लीट कर लें। उसके बाद ये फ्लावर वर्क कैसे करना है, कैसे छोटे साइज़ के फ्लावर बनाने हैं, कैसे बड़े साइज़ के बनाने हैं, वो मैंने डिटेल में वीडियो में बताया है। तो वीडियोज़ को प्लीज़ फुल वॉच किया करें, तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी और आप किसी भी साइज में बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। क्योंकि हमेशा मेरी पूरी कोशिश रहती है कि आप मेरे बनाए हुए डिज़ाइंस को किसी भी साइज में बना सकें और मैं पूरा डिटेल में वीडियो में बताती हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच किया करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस चैनल पर अपलोड होती रहती हैं, नए नए डिज़ाइन आते रहते हैं। और लोगों के साथ भी शेयर किया करें ताकि जिनके पास बड़े साइज़ के laddu gopal जी हैं ईजिली वो इन Dress डिज़ाइन को बनाकर कंप्लीट कर सकें। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, जैसा मैं हर बार बोलती हूँ, और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको उसी समय पर जो है मिल जाए। कमेंट ज़रूर किया करें, क्योंकि आपके कमेंट मेरे लिए बहुत वैल्यू रखते हैं, आगे और अच्छा काम करने का मन करता है, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करें। तो चलिए देखते हैं कि इस खूबसूरत सी Dress को जो है हमें कैसे बनाकर कंप्लीट करना है। तो इस Dress को बनाने के लिए सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि हमने जो है ये फ्लावर बनाया है इस Dress के लिए। ये खूबसूरत सा फ्लावर है जिसके ऊपर हमने इस तरह से ऑफ वाइट से ब्लैक कलर का फ्लावर बनाया, ऑफ वाइट से जो है आउटलाइन भी करी है। ये कैसे करी है वो हम देख लेते हैं पहले। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले इस फ्लावर को बनाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए धागे को इस तरह से कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैंने 1 2 3 4 5 6 इस तरह से 6 चेन ली है, क्योंकि मैंने वैसे ये फ्लावर जो है इस Dress के लिए 12 से 13 नंबर के laddu gopal की ये Dress है, तो 8 पत्तियों का ये फ्लावर बनाया है। बाकी मैं आपको जो है ये 6 पत्तियों का फ्लावर जो है अब वीडियो में बनाकर दिखा रही हूँ। तरीका सेम ही रहेगा, बाकी आप चाहें तो इसको 10 पत्तियों का भी बना सकते हैं, 12 पत्तियों का भी बना सकते हैं। जितनी ज़्यादा पत्तियों का बनाएंगे उतना ही ये इसका साइज़ बड़ा हो जाएगा। और कम करना चाहें तो जैसे मैंने कहा मैं 6 पत्तियों का बनाकर दिखा रही हूँ, तो 6 पत्तियों का बना सकते हैं और 5 पत्तियों का भी आप इसको बना सकते हैं स्मॉल साइज़ की Dress के लिए। तरीका सेम ही रहेगा। तो यहाँ पर मैंने 6 चेन ली है और 6 चेन ली है मैंने यहाँ पर जो है 6 पत्तियों का फ्लावर बनाने के लिए, और यहाँ पर 8 पत्तियों का फ्लावर बनाने के लिए मैंने 7 चेन ली थी। इसी तरह से जो है साइज अगर आप फ्लावर का बड़ा करते हैं तो उसी हिसाब से ये चेन भी आपको बड़ी करनी होगी। यहाँ पर देखिए चेन बनाने के बाद जो फर्स्ट चेन होगी वहाँ पर हम स्लिम स्टिच से कनेक्ट करेंगे तो ये इस तरह से एक होल बनेगा। 1 2 3, 3 की चेन लेंगे और यहाँ होल में से crochet को डालकर धागे को निकालेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक हमने 3 की चेन ली, एक हमने बनाया, ये 2 हो गई। इसके बाद एक की चेन लेंगे और एक की चेन लेने के बाद वापस डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक की चेन लेंगे, फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे। और ये डबल क्रोशिया यहाँ पर 6 पत्तियों के लिए मैं बनाऊंगी 12 बार, 8 पत्तियों के लिए मैंने बनाया था 16 बार, 10 पत्तियों का अगर आपको बनाना है तो आप बनाएंगे 20 बार, और 5 पत्तियों का फ्लावर बनाना है तो 10 बार। यानी एक पत्ती को बनाने के लिए हमारी यहाँ पर 2 चेन यूज होंगी। तो इसीलिए जो है हमें जितनी पत्तियों का बनाना है उससे डबल ये चेन लेनी है। तो फर्स्ट राउंड आप अपना इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करें। तो यहाँ पर देखिए हमने 12 बार डबल क्रोशिया बना लिया है। उसके बाद जो तो यहाँ पर देखिए ये जो सेंटर है यहाँ पर से चेन में से धागे को निकालेंगे, स्लिम स्टिच से कनेक्ट करेंगे, 1 2 3, 3 की चेन लेंगे और धागे को लेंगे और इस होल के अंदर से, इस लूप के अंदर से धागे को 3 बार निकालेंगे, 1 2 3। और जितना बड़ा आप धागा लेंगे उतना बड़ा ये जो है फ्लावर की ये पत्ती बनेगी। और छोटे साइज के लिए आप इसी धागे को जो है छोटा छोटा लेंगे तो छोटा पफ बनकर आएगा। तो देखिए 3 बार लिया, जैसे मैंने कहा 2 चेन हमारी यूज होंगी इस फ्लावर को बनाने के लिए। तो जो सेकंड वाली चेन है उसके अंदर से भी धागे को यहाँ पर 2 बार निकालेंगे, 1 2 3, सॉरी 3 बार निकालेंगे। तो यहाँ पर हमने 3 बार निकाल लिया। इस धागे को सब में से निकाल देंगे और इस धागे को इस चेन में से निकाल कर कंप्लीट करेंगे, 1 2 3। वापिस 3 की चेन लेंगे और देखिए पीछे की तरफ से ये जो चेन है यहाँ नीचे से crochet को डालेंगे, धागे को निकालेंगे और इसमें देखिए 2 चेन है, दोनों में से धागे को निकाल देंगे। तो ये हमारी इस तरह से पफ की एक पत्ती बनकर आएगी। इसको बनाने के बाद जो सेकंड नंबर की चेन है यहाँ पर हम सिंगल crochet से वापस कनेक्ट करेंगे, 1 2 3, 3 की चेन लेंगे, फिर वही करेंगे, 3 बार निकालेंगे, 1 2 और ये 3। तो एक लूप में से 3 बार निकाला, फिर नेक्स्ट लूप है उसमें से 3 बार निकालेंगे, ये देखिए इस धागे को सब में से निकालेंगे, इस धागे को इस चेन में से निकालकर कंप्लीट करेंगे। 1 2 3, 3 की चेन लेंगे, वही पीछे की तरफ से देखिए चेन को पिक करेंगे, यानी जो डबल crochet की चेन है यहाँ से crochet को डालेंगे, धागे को निकालेंगे, 2 हैं 2 से 1 करेंगे। फिर आगे वाली चेन में सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे, वापस 1 2 3 की चेन लेंगे और 2 2 चेन के अंदर इसी तरह से पफ बनाते हुए अपने इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो है 6 पत्तियों का ये छोटा सा फ्लावर बनकर कंप्लीट हो चुका है। और अब हम देखेंगे हमने जो आउटलाइन बनाई है ये कैसे बनाई है। ये जो 2 पत्तियों के बीच का गैप है यहाँ से जो है आपको अपने धागे को यहाँ पर इस तरह से कनेक्ट करना है और 1 2 3 4, 4 की चेन लेंगे, एक चेन हम एक्स्ट्रा लेंगे। और ये जो देखिए हमारे पफ के ऊपर ये जो होल होता है यहाँ पर से इस धागे को निकालेंगे, सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे। 1 2 3 4, 4 की चेन लेंगे, फिर यहीं सेंटर में वापस हम इसको सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे। 1 2 3 4, 4 की चेन लेंगे। फिर जो नेक्स्ट पत्ती है वहां पे ऊपर की तरफ से देखिए धागे को निकालेंगे, सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे। तो इसी तरह से जो है आपको 4 4 की चेन बनाते जाना है और सेंटर में इसको इस तरह से कनेक्ट करते जाना है। तो ये देखिए ये जो है पत्ती के ऊपर इस तरह की जो है आउटलाइन बनती हुई जाएगी, जिसकी वजह से जो है ये हमारा फ्लावर बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत जो है बनकर आया और Dress में बहुत ही प्यारा लुक दे रहा है। तो इस तरह से जो है आप छोटे से लेके बड़े साइज में इजीली इस फ्लावर को कंप्लीट कर पाएंगे। और अब मैं आपको बता रही हूँ मैंने जो है ये छोटे वाला जो फ्लावर बनाया क्योंकि मुझे ब्लैक कलर का बनाना था, मेरे पास जो है ब्लैक कलर का स्टोन नहीं था। आप चाहे तो मार्केट वाला स्टोन भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो हाथ से कैसे बनाना है वो मैं आपको बता रही हूँ। हाथ से बना हुआ भी देखिए कितना प्यारा लुक दे रहा है। धागे को कनेक्ट करेंगे, 1 2 3 4 5 6। मैंने वापस यहाँ पर 6 की चेन ली है। फर्स्ट चेन में वापस इसको इसी तरह से कनेक्ट करेंगे और 1 2 3, 3 की चेन लेंगे। और ये छोटा साइज का फ्लावर है, मैंने इसको जो है 4 पत्तियों का बनाया है, आप 5 पत्तियों का बना सकते हैं, 6 पत्तियों का बना सकते हैं। उसी के हिसाब से आपको फर्स्ट लाइन की जो चेन ली है वो भी आपको एक्स्ट्रा लेनी होगी, तो साइज बड़ा हो जाएगा। तो देखिए धागे को लेंगे और इस होल में से निकालते हुए डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये एक हमने 3 की चेन ली, एक हमने बनाई, हो गए 2, एक बार और बनाएंगे 3, 3 3 बार आपको इस तरह से डबल क्रोशिया बनाना है और ऊपर की तरफ 1 2 3 3 इस तरह से 3 की चेन लेनी है और इसी होल के अंदर सिंगल crochet से कनेक्ट करना है। यानी हमें टोटल जो है 4 बार डबल क्रोशिया बनाना है, लेकिन जो लास्ट वाला फोर्थ वाला जो हम डबल क्रोशिया बनाएंगे वो हम ऊपर की तरफ बनाएंगे, जिससे कि ये पत्ती अलग अलग नजर आएगी। उसके बाद देखिए 1 2 3 वापस इस तरह से 3 की चेन लेंगे, फिर होल में से जो है निकालते हुए 3 बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक तो हम 3 की चेन ले रहे हैं तो ये बन जाती है 2 हो गए। अब 3, और जैसा मैंने कहा फोर्थ वाला डबल क्रोशिया देखिए यहाँ पर हम ऊपर की तरफ 3 की चेन लेंगे, 1 2 3 इस तरह से, और सिंगल क्रोशिया से कनेक्ट करेंगे। तो ये हमारी जो है इस तरह से सेकंड पत्ती बन जाएगी। फिर वापस हमें इसी तरह से जो है 3 की चेन लेनी है और वापस 3 बार हो गया। देखिए ऊपर की तरफ 3 की चेन लेंगे, सिंगल क्रोशिया से कनेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर वापस इसी तरह से 3 की चेन लेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। 2 बार बनाया, एक बार हम 3 की चेन लेते हैं तो ये 3 हो गए। और जैसा मैंने आपको बताया ऊपर की तरफ जो है 1 2 3, 3 की चेन लेंगे, सिंगल क्रोशिया से वापस कनेक्ट करेंगे। तो ये 4 पत्तियों का देखिए इस तरह से खूबसूरत सा फ्लावर बन जाता है हैंडमेड। और बाकी आप जैसा मैंने कहा 5 पत्तियों का बना सकते हैं, 6 पत्तियों का तरीका सेम ही रहेगा। अपने साइज़ के जो है जो भी आपके laddu gopal जी का साइज़ हो उसके अकॉर्डिंग ये फ्लावर बनाकर कंप्लीट कर लें। और देखिए फ्लावर को बनाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कलियों वाला ये घेरा है। तो यहाँ पर जो हमारे पार्ट बनते हैं, एक के अंदर मैंने इस तरह से बड़े वाला फ्लावर लगाया है, सेकंड जो है इसके अंदर पार्ट में मैंने स्मॉल साइज़ का फिर अटैचमेंट लगाई है। तो ये हमने कुछ इसी तरह से जो है लगाकर कंप्लीट किया। और सेंटर में आप देख सकते हैं ये जो स्टोन आपको नजर आ रहा है, मार्केट में आपको ईजिली मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो है इस तरह से मैंने बीच में पेस्ट कर दिया है फ्लावर में, एक छोटे में छोटा और बड़े में बड़ा, जिसकी वजह से फ्लावर का लुक और भी प्यारा हो गया। और मैंने इस Dress के साथ जो है गोल्डन कलर का कॉम्बिनेशन दिया है, जिसकी वजह से लुक बहुत प्यारा आ रहा है। तो ये देखिए धागे को हमें इस तरह से लेना है और हमेशा सेम कलर यूज़ करना, तो इस स्टिचिंग में आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। थोड़ा बहुत अगर ऊपर नीचे हो भी जाता है फ्लावर तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। और अटैचमेंट आपको कहाँ से लेनी है, कई बार इस तरह की रिक्वेस्ट रहती है मैम हमें नहीं मिलती है, तो मैं हर वीडियो में आपको बता रही हूँ कि मैंने जो है इसकी सेपरेट वीडियो अपलोड कर दी है। मैं किनारी बाज़ार से ये सारी अटैचमेंट लेकर आई हूँ, तो उनके भैया के शॉप वाले भैया के नंबर्स हैं उस वीडियो में, तो आप जो है उनसे कांटेक्ट करके अपनी पसंद के व्हाट्सएप पर मंगा सकते हैं, सेम भी मंगा सकते हैं। तो आप देखिए कहीं पर भी रहते हो, इंडिया में रहते हो, आउट ऑफ इंडिया रहते हो, तो आप उनसे कोरियर के ज़रिए जो है मंगा सकते हैं। पूरा डिटेल में मैंने वीडियो में बताया है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी उस शॉपिंग हॉल का, आप उनसे कांटेक्ट करें और ये सारी अटैचमेंट आप अपने लिए मंगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसी तरह से जो है हमने Dress के अंदर छोटे वाला जो फ्लावर है उसको भी इसी तरह से स्टिच किया है। यहाँ पर देखिए जैसा मैंने आपको कहा कि स्मॉल साइज़ का फ्लावर भी मैंने ऐसे ही स्टिच किया है और इसके अंदर मैंने कुछ इस तरह की जो है अटैचमेंट यूज़ करी है। और मैंने आपको बता ही दिया आपको कहाँ से लेनी है, घर बैठे आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से सिंपल इसको आपको इस तरह से यहाँ पर पेस्ट कर देना है। ये मैं फेवी बॉन्ड से जो है इसको पेस्ट कर रही हूँ। तो देखिए जो स्मॉल साइज़ का फ्लावर हमने लगाया है उसके जस्ट नीचे मैंने इस अटैचमेंट को लगाया है, एक बड़ा फ्लावर और एक फिर ये छोटा।
फ्लावर वाली अटैचमेंट। और जो हमने ब्लैक कलर के फ्लावर लगाए हैं उसके अंदर भी हमने छोटा इस तरह से नीचे की तरफ लगा दिया है। और ये है इस Dress की खूबसूरत सी चोली। तो इसके अंदर भी हमने थोड़ा सा इसके लुक को और अच्छा निकालने के लिए यहाँ पर एक ऊपर की तरफ छोटा और नीचे बड़ा वाला स्टोन पेस्ट किया है, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि पूरी Dress का जो लुक है, तो पूरी Dress का लुक देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितना प्यारा और कितना खूबसूरत निकल कर आया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको जो है laddu gopal की ये सभी ड्रेसेस डिज़ाइन ज़रूर पसंद आ रहे होंगे, जिसके अंदर हमने हैंडमेड फ्लावर भी यूज़ करे हैं और बाहर की खूबसूरत अटैचमेंट भी यूज़ करी है इस बार, जिसकी वजह से सारी ड्रेसेस बहुत प्यारी और बहुत खूबसूरत जो है बनकर आ रही है। और उम्मीद करती हूँ आपको भी laddu gopal की ये Dress डिज़ाइन जो हम बना रहे हैं इस बार बहुत पसंद आए। उम्मीद यही करती हूँ कि आपको अच्छे लगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियोज़ और डिज़ाइन जो हैं वो कैसे लगते हैं। और जो सिर्फ वीडियोज़ को अभी तक वॉच कर रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है जिन लोगों ने अभी तक चैनल को, उन सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले। इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस डिज़ाइन चैनल पर अपलोड होते रहते हैं रेगुलर। और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जैसे ही मैं नया डिज़ाइन आप लोगों के लिए लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको उसी समय पर मिल सके। तो मिलेंगे आने वाली नेक्स्ट वीडियो में एक और खूबसूरत Dress डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा।